आज मैं आपको से शेयर करूंगी चिकन ग्रेवी का सालन जो 5-10 मिटे बन जाता है अगर आपका चिकन अंदर से फीका फीका रहता है तो आज की वीडियो देखने के बाद आपका चिकन कभी भी फीका नहीं बनेगा अंदर से बहुत टेस्टी और जूसी बनेगा तो वीडिय हो गई बहुत जादा तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं बिसमिल अरफमांद रही मसला अलीकूमाय तो फैमली कैसे है आप सब आप सब अच्छे होंगे अल्ला की फ़ेदर से आप सब अच्छे ही रहो तो यह लिया था मैंने सडसो का तेल दो बड़े चमच और इसमें डाल दी है कुछ खड़े मसाले जैसे दो छोटी इलाइची दो बड़ी इलाइची दाल शीनी का तुकड़ा तेज पत्ता पांच- सालन के अंदर भी दो काम होते हैं एक तो सालन में मज़ा आ जाता है और दूसरी बात प्यास भी हमारी जल्दी हो जाती है यह ट्रिक भी ज़रूर अजमाईएगा फ्रेंड आपको बहुत पसंद आएगी तो इधर आगे हम क्या यह मैंने लिया एक किलो चिकन और इसको पहले नहीं है तो फिरीज में मत रखिए का बहार रख दीजेगा तो मैंने एक घंटे रख देता है अगर आपके पास आज टाइम नहीं है तो आदे गंटे रख देए यकिन मानिफे यह ट्रीक बहुत अच्छी है आपका चिकन जो अंदर से फीका फीका बनता है वो कभी भी नह सालन का टेस्ट सो गुना बढ़ जाता है सालन तो आप जब बनाएं तो जरूर मुझे कोमेट्स मताइएगा कि आप लोगों ने यह ट्रीक अजमाई है या नहीं तो देखे सारा चिकन जो मैंने अपने कूकर में डाल दिया और इसे अच्छे से भूल लेंगे पांच मिनट मिर्ची नमक अपने टेस्के अकॉर्डिंग कर सकते हैं और फ्रेंड मैंने प्यास के अंदर भी आपको नमक दिखाया था चिकन में भी थोड़ा मैंने नमक डाल रखा था तो नमक अपने दिहान से डालिएगा इसके अदर डाल देंगे अदर कलसं का पेस्ट एक चमच मतल तो वह भी डाल दें अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो इसकीब भी कर सकते हैं अगर आपके घर में कोई गेस्ट आर ना फ्रेंड ज़ा यह वाली रेसिपी बेस्ट है और पांस से दस मेर बने में आपको ढ़क्ष नहीं तो बहुत ही मैदारी रेसिपी बनके तयार होत वो दाने दाना पड़ जाता है दई के अंदर तो ये देखें अच्छे से हमारा सालन बन के तयार हो चुका है इसके अंदर हम डाल देंगे एक चीज और नारियल का बुरादा और आप चाहो तो और भी चीज़े हो डाल सकते हो नारियल का बुरादा डालाता आप चाहो तो अदर काजू भी पिसके डाल सकते हो खशख़श भी डाल सकते हैं तो मैंने बोला ना सिंपल वाला बना रही हूँ पर खाने में तो बहुत ही टेस्टी बना था अब इसके अदर थोड़ा साब डाल देंगे केवडा दो तीन डॉप डाल देंगे और ढख देंगे इसे और पांच मिनट ढखने के बाद इसे हम सर्फ करेंगे गर्म गरम आप इसे नान रोटी चपाती के साथ राइस के साथ सर्फ किजेगा यकीन माने फ्रेंड यह बहुत मेज़दार रैसीपी बनीती आप एक दफे मे गरम गरम खाया जाता है वना सालन का मज़ा तो बस दो गुना वाथ गरम गरम इसके साथ रोटी हो या नान हो या राइस भी ले सकते हैं आप इसे तो चलिए इसे हम सर्फ कर लेते हैं तो लीजे फ्रेंड हमारा चिकन का सालन बनके बिल्कुल तयार हो गया वो भी 5 त 10 मिन कृमेट में तो आई वोप आपको इसकी रेसिपी अची लगी होगी आफो तो प्लीज चैनल को स्कुराइब कर लिया करें वीन लाज़ को दो किया करें जब करते हैं Feder기